प्रवारीश की जरूरत होती तब यह लोग उस साधू के पास जाते और उनसे अन्रोद करते कि वह नाचे और जब वह नाचने लगते तो बारिश जरूर होती थी कुछ दिलों बाद चार लड़के सहर से गाउं में घुमने आए जब उन्हें यह बार पता चली कि कि किसी साधू के नाचने से बारिश होती है तो उन्हें यकीन नहीं हुआ सहरी पढ़ाई लिखाई के घुमन्ड में उन्होंने गाउं वालों को चुनोती दे दी कि अगर हम भी नाचेंगे तो बारिश होगी और अगर हमारे नाचने से बारिश नहीं हुई तो साधू के नाचने से भी बारिश नहीं होगी अगले दिन सुबह सुबह गाउं वाले उन चारों लड़कों को लेकर साधू के कुडिया के पास पहुचे गाउं वालों ने साधू को सारी बात बताई फिर उन लड़कों ने नाचना सुरू किया पहले लड़के ने नाचना सुरू किया आदा घंटा बीच गया फिर पह साधू की बारी थी उसने नाचना सुरू किया एक घंटा बीत गया पर बारिस नहीं हुई साधू फिर भी नहीं रुका वह नाचता ही रहा नाचते नाचते दो घंटे बीत गये पर बारिस नहीं हुई चार घंटे बीत गये पर बारिस नहीं हुई लेकिन साधू तो रुकने प्रण देखकर चारों लड़के दंग रहे गए और तुरंट साधू से चमा मांगी फिर चारों लड़कों ने साधू से पूछा बाबा भला ऐसा क्यों कि हमारे नाचने से बारिस नहीं हुई और आपके नाचने से बारिस हो गई साधू ने उत्तर दिया जब मैं नाचना हूँ तो दो बातों का ध्यान रखता हूँ पहले बात तो मैं यह सोचता हूँ कि अगर मैं नाचूंगा तो बारिस को होना ही पड़ेगा और दूसरी यह है कि मैं तब तक नाचूंगा जब तक की बारिस नहो जाए सफलता पाने वाले में भी यही गुण विद्धमान होता है वे जिस काम को भी करते हैं उसमें उन्हें सफल होने का पूरा भरोसा होता है और वे तब तक उस काम को करते हैं जब तक कि उसमें सफल ना हो जाए इसलिए अगर हमें सफलता हांसिल करनी है तो इस साधू की तरह ही अपने लक्ष को प्राप्त करना होगा